आज Jammu Kashmir national panthers party की तरफ से ये प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद हो रही है। मैं advocate Saleem Sheikh, vice president Jammu Kashmir national panthers party, मेरे साथ बैठे हुए Shri P K Ganju ji, working president, Shri Hakikat Singh ji state के जनरल सेक्रेटरी हैं, Shri Farooq Dar ji provincial president Kashmir, Balwan Singh ji हैं, ये स्टेट के जनरल सेक्रेटरी हैं, मुश्ताक खान साहब हैं, शोपियां से डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट हैं, सुरेंद्र कुमार वाही जी हैं, स्टेट के सेक्रेटरी हैं। आज हम इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से ये बताना चाहते हैं कि कल हमारी पैंथर्स पार्टी का एक डेलीगेशन
U A H I
lieutenant governor साहब से राजभवन जम्मू में मुलाकी हुआ, जिसमें हमने अपना मेमोरेंडम सबमिट किया और उस मेमोरेंडम में हमने ये कहा कि जल्द अज जल्द इस यूनियन टेरिटरी को, जो पहले स्टेट थी और 2019 में रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट के द्वारा इसको यूटी बनाया गया, इसको जल्द अज जल्द स्टेट का दर्जा दिया जाए और रियासत में इंतखाबात करवाए जाएं ताकि Jammu कश्मीर की आवाम एक पॉपुलर गवर्नमेंट को इलेक्ट कर सके।
W A H district Jammu का ही है।
और उस मेमोरेंडम में हमने ये भी कहा कि प्रोफेसर भीम सिंह जी, जिन्होंने नेशनल पैंथर्स पार्टी को उन्नीस सौ बयासी में बनाया और सड़क से लेकर सुप्रीम कोर्ट तक गरीब, बेकस, सहारा, मजलूम लोगों की आवाज़ बनकर खड़े रहे, अपनी जंगो जहद जो है वो जारी रखी और प्रोफेसर भीम सिंह जी को इस मुल्क का आला से आला अवार्ड जो है उससे नवाजा जाए।
ये दूंगा मैं
गवर्नर साहब ने, एलजी साहब ने हमें ये यकीन दिलाया कि हम आज ही सेंट्रल गवर्नमेंट को भीम सिंह जी के हाईएस्ट अवार्ड के लिए रिकमेंड करेंगे।
मेरा नाम मेरा नाम बलवान सिंह नहीं मेरा नाम बलवान सिंह आपने भेजा
मैं आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से honourable prime minister of India Shri Narendra Modi ji, honourable home minister of India Shri Amit Shah ji का ध्यान दिलाना चाहता हूं कि पिछले साल ऑल पॉलिटिकल पार्टीज़ की मीट जो उन्होंने न्यू दिल्ली में मुनक्किद की थी, जिसमें Jammu कश्मीर के तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ के लोगों को बुलाया था और उन्होंने पार्टिसिपेट किया था, जिसमें professor Bhim Singh ji was one of the participant और लास्ट स्पीकर थे।
जनरल एक और इमरान खान। ये डिस्ट्रिक्ट Jammu
होम मिनिस्टर साहब ने और प्राइम मिनिस्टर साहब ने उन्हें यकीन दिलाया था कि जल्द अज जल्द यूनियन टेरिटरी Jammu कश्मीर को रियासत का दर्जा दिया जाएगा और इंतखाबात बहुत जल्द होंगे। लेकिन अफसोस की बात है कि इस वक्त तक ना ही प्राइम मिनिस्टर साहब और होम मिनिस्टर साहब ने कोई ऐसा ऑर्डर निकाला है कि हम इसमें Jammu कश्मीर को रियासत का दर्जा दोबारा देने के लिए कुछ कर रहे हैं, ना ही इंतखाबात के लिए उन्होंने कोई ऐसा नोटिफिकेशन जारी किया है।
nine eight four one nine
मैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से यह बता देना चाहता हूँ
zero eight.
और रिक्वेस्ट करता हूँ, गुजारिश करता हूँ कि जल्द अज़ जल्द जम्मू कश्मीर को रियासत का दर्जा दिया जाए और असम्बली के इंतखाबात करवाए जाएँ। जैसा कि पैंथर्स पार्टी जो भीम सिंह जी ने उन्नीस सौ बयासी में बनाई थी, वो 23 मार्च उन्नीस सौ बयासी को उन्होंने जो है किया था और उसमें फाउंडेशन डे हमारा 23 मार्च को ही होता है।
Nine four one nine zero
इस साल हम उस तरीके से तो नहीं कर पाएंगे जिस तरीके से भीम सिंह जी करते हैं, करते थे, लेकिन एक कोशिश हमारी जारी रहेगी। एक कोशिश हमारी पूरी है कि जिस तरीके से भीम सिंह जी करते हैं, हम उन्हीं के नक्शे कदम पर चल के तेईस मार्च के प्रोग्राम को सक्सेस बनाएं। और उस प्रोग्राम के लिए आज हमने एक कमेटी जो है वो बनाई है, जिसमें
nine seven nine seven
state general secretary Shri Balwan Singh ji हैं, जिनको हमने इस कमेटी का
seven eight
तेईस मार्च की इस कमेटी का चेयरमैन बनाया है।
six eight
उसी के साथ मेरे साथ बैठे फारूक अहमद डार जी हैं, जो कि प्रोविंशियल प्रेसिडेंट हैं कश्मीर के, इनको को चेयरमैन बनाया है। मेरे साथ स्टेट के जनरल सेक्रेटरी बैठे श्री हकीकत सिंह जी हैं, जिनको हमने इस कमेटी का चीफ स्पोक्स पर्सन बनाया है। मैं जम्मू कश्मीर की आवाम को ये अपील करना चाहता हूँ कि 23 मार्च को डोगरा हॉल में, जो कि बिल्कुल सिविल सेक्रेटरीट के साथ में है, वहाँ पे आएँ और हमारे प्रोग्राम में शिरकत करें और अपनी राय से भी हमें नवाजें कि हम पैंथर्स पार्टी को किस तरीके से, जैसे भीम सिंह जी चलाते थे, उस तरीके से चलाएं।
zero
शुक्रिया।
eight.